हेलो बिटा एक बार फिर से सवागत है फुल एक्सी वर्मा के सॉलिशन की वीडियो में आपको मालू में पार्ट वन और पार्ट टू में धका धप दोनों एक साथ ले करके चल रहा हूं और 10 महीने के अंदर अंदर दोनों बुक पूरी तरह से सॉल्व करके आप लोगों को दे दूँगा यह वादा है मेरा तो फिलहाल फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स चल रहा है और यदि आप लोगों को वेक्टर के बारे में नहीं पता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप प्लेलिश्ट दबाईए और वेक्टर से रेलेटेड जो पढ़ना है वो क्लास 11 की थियोरी पढ़ लीजिए और फिर आजाईए यहां पर मेरे बिटा कुश्चन नंबर 18 में यह कह रहे हैं कि यदि किसी चार्ज पर लगने वाला फोर्स QE वेक्टर प्लस QV वेक्टर क्रॉस V वेक्टर है विटा तुमारी नॉलिज के रिए बता दू यह कोई गलत फॉर्मुला नहीं यह क्लास 12 में फॉर्मुला आता है और इसे कहते हैं लॉरेंज फोर्स फिर तुम्हें उससे मतलब नहीं तुम तो इसे एक फॉर्मुला मान कर कर के चलो क्यूं है चार्ज ये को कहते है इसे न मै्टेलन गजो!" ये चैनल ये हैं magnetic field तो बताईए velocity किस direction में होनी चाहिए यह क्या करें in what direction and with what minimum speed should the charge particle be sent so that net force on it is zero velocity किस direction में होनी चाहिए charge की charge को किस direction में भेजा जाए कि उस पर force zero हो तो हमें minimum velocity की बतानी है जिससे force zero हो अब जड़ा इस equation को बेसमान करके चलो कि इस equation को बेसमान करके चले force आपको zero चाहिए यानि कि बड़ा qe plus जैसा कि इन्हों ने दिया है qv vector cross v vector it must be zero कि इसे लिख सकते हो qe vector is equal to minus q v vector cross v vector q से q उड़ा दो e vector is equal to minus b vector cross v vector तो e vector is equal to b vector cross v vector आप लोगों को पैटा इतना तो basic पता ही होगा कि a vector cross b vector का negative होता है b vector cross a vector तो minus of v vector cross b vector बराबर किसके होगा अब ये vector इस vector के बराबर है तो इनके magnitude भी बराबर होंगे तो मेरे बिटा उसके magnitude भी बराबर है तो e vector का magnitude है e b vector cross b vector का magnitude है b b sin theta तो velocity का formula क्या हो गया क्या हो गया velocity का formula velocity का formula हो जाएगा e upon b sin theta लेकिन अब वो मेरे से पूछ रहे किस direction में charge को भेजे और किस minimum speed से भेजे कि force 0 हो जाए तो आपको minimum speed चाहिए ना speed minimum तब होगी जब sin theta maximum होगा sin theta maximum होता है 1 यानि कि theta is equal to 90 degree पर तो रख दो theta को 90 और निकाल लो minimum speed तो भहिया minimum speed e upon b से भेजना पड़ेगा यही है minimum speed जहां मैंने sin theta को 1 रख दिया है और theta क्या है 90 degree theta किस किस का angle है बिटा b vector cross v vector b v sin theta तो theta है b vector और v vector का angle theta क्या है b vector यानि कि magnetic field और velocity का angle तो velocity आपको किधर लेनी चाहिए तो जवाब है z axis की तरफ लेनी चाहिए जो b से 90 degree पर अब जैड होता तो outward है वह outward बोर्ड में कैसे बनाए तो कई बचे कहने सर इसके perpendicular velocity होनी चाहिए तो perpendicular यहां भी हो सकती है यहां भी हो सकती है कहीं भी हो सकती है आपने जैड ही क्यों लिया राइट हैंड ग्रिप लो लिया इस क्रूड लू याद है ना आपको आपको याद है तो मेरे बिटा एक बार बदाओ यदि यह वी है यह बी है तो बी वेक्टर क्रॉस वी वेक्टर पहले मुझे यह बनाएए इस चीव को दिहान से देखना इस वाले को दिहान से देखना यह वाले E vector बराबर होना चाहिए B vector cross B vector के यानि E vector की direction B cross B की direction होनी चाहिए अब B cross B की direction के लिए हाथ को B की तरफ रखो उंगलियों को V की तरफ यानि Z की तरफ लाओ ना आता हो तो description में जाओ तो right hand को रखो B की तरफ fingers को लाओ V की तरफ और thumb होगा E की तरफ यानि B cross B की direction और E vector की direction तभी सेम हो सकती है B cross B की direction और E की direction तभी सेम हो सकती है magnitude योग तो सेम ही है तो भहिया अब सोच अच्छे यदि में गलती से velocity को invert ले ले लेता minus Z ले ले लेता तो B cross B की तरफ रहता अब minus Z देख बोर्ट पे तो ऐसे ही पनाना पड़ेगा अंदर की तरफ है तो बी क्रॉस बी की डायरेक्शन इधर होती जो ए के बराबर नहीं होती कुल मिला कि अब इससे ज्यादा समय लगाने की जरूरत नहीं वेलासिटी जैड एक्सिस की तरफ है वेलासिटी वेक्टर चलिए दो बार समझ लेना बाई क्वेश्चन नम्बर 19 कोई ऐसे एक्जाम्पल दो कि A वेक्टर डॉट बी वेक्टर बराबर है C वेक्टर डॉट बी वेक्टर के हमें को यह ऐसा उधरन देना है कि A वेक्टर डॉट बी वेक्टर इक्वेक्टर डॉट बी वेक्टर के लेकिन A और C बराबर नहीं है तो इसके तो हजारों लाखों एक्जाम्पल हो सकते हैं मैं दो तीन ने देता हूं अलग लगतरी किसी मानलो यह है बी वेक्टर और यह है ए वेक्टर उसके परपेंडिकलर और यह है बी वेक्टर वही वाला लेकिन यह है C वेक्टर उसके परपेंडिकलर तो एक बात बदा बटा A vector dot B vector क्या हो जाएगा इसका इन दोनों के case में A B cos 90 क्योंकि मैंने perpendicular बोला है और cos 90 0 और C vector dot B vector क्या होगा C vector dot B vector होगा ये भी perpendicular लिया है C B cos 90 और cos 90 0 तो C vector dot B vector भी 0 ये भी 0 यानिकि बटा A vector dot B vector बराबर है यहाँ पर बट क्या A और C बराबर है A और C तो अलग-अलग direction ही अलग-अलग है तो वो अनिक्कॉल है दो vector तो इक्कॉल तब होते है जब magnitude भी same हो direction भी एक और example ले लो किसे mathematical ले लेते हैं मानलो A vector है 3 I cap plus 2 J cap B vector है 1 I cap plus 1 J cap C vector है 6 I cap plus 0 J cap और B vector तो भहिया B vector तो वही है 1 I cap plus 1 J cap check कर A vector और B vector अब की बार कैसे निकालोगे तो I का coefficient I से multiply करोगे तो 3 इसे 5 ले लो समझा रहो और J के coefficient को J से multiply करोगे तो 1 2 तो total A dot B कितना आ गया 5 अब C vector dot B vector निकालोगे तो क्या होगा 5 I के coefficient को 1 से multiply करोगे तो 5 और 0 को 1 से multiply करोगे तो 0 तो यह भी आ गया 5 तो यहां आप सबको दिखाई दे रहा है कि फिर से A vector dot B vector भी 5 है और C vector dot B vector भी 5 है तो दोनों आपस में बराबर हैं बट क्या A vector और C vector बराबर है नहीं भई वो तो equal नहीं है एक तो हमारा 3 I के प्लस 2 J के प है दूसरा 5 I के प्लस 0 J के प है तो यह जरूरी नहीं होता तो भईया question number 20 आप लोगों को एक table दे रखी है भईया यह अधिकतर लोगों ने इसे गायव कर रखा है करवाते नहीं है मैं आपको करवा रहा हूं क्योंकि देखो HC वर्मा में मुझे भी पता यह numerical completion में कभी नहीं आएगा लेकिन यह numerical आपको graph के बारे में deep knowledge देता है तो इसी लिए मैं इसको करवाने की पूरी कोशिस करूँगा इसमें एक graph paper चाहिए बोल्ड पर तो graph paper बना नहीं सकते तो मैं approximately बना रहा हूं जितना बना सकता हूं और आपको समझ में पूरा आएगा बड़े ध्यान से देखिएगा इन्होंने एक table दे रखिए कि x की in value पर y की ये values है मैंने अभी इसे copy कर दिया है draw that graph पहले उन्होंने कहा graph बनाओ तो भई जितनी accuracy रख सकते हैं उतनी रखते हैं x की value 1 पर y की value 2 तो वो यहां कहीं आएगा जब ये 20 है तो 2 तो यहां कहीं होगा थोड़ा approximation चलेगा x की value 2 पर y की value 8 ये यहां जाएगा x की value 3 पर y की value 18 ये यहां पर पहुँचेगा x की value 4 पर 5 की value 32 32 यहां पर कहीं पर पहुँचा x की value 5 y की value 50 50 यहां आ गया 6 पर 72 6 पर 72 ये यहां पहुँच गया और 7x98, 7x98 यहां पर आ गया है लगभग लगभग यहां पर 8x128, 8x128 तो यहां कहीं पर होगा और 9x162, 9x162 यहां कहीं होगा और 10x200 यह ग्राफ इस तरह का ग्राफ आ रहा है फिर पहले उन्होंने का ग्राफ प्लॉट करो तो आप ग्राफ पेपर पे कर लेना और एक कुर इसी से कर लेना बोर्ड पर वोई है अब यह कहरें कि बिटब वैरिफाई यह वैरिफाई करो कि यह जो ग्राफ है वाई जिगर टो टो एक्स स्कॉयर है आप यह देखना जरा जब एक्स की वैल्यू वैल्यू क्या होगी वन का स्कॉयर इंटो टू जब एक्स की वैल्यू टू है तो टू एक्स स्कॉयर की वैल्यू क्या होगी टू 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 जा एक्स की value 3 है तो 2x square की value क्या होगी 3 का square into 2 यानि 9 into 2 18 x की value यादि 4 है तो 2x square की क्या value होगी विटा 4 का square into 2 यानि 32 आप सब check करो 1 पे 2 1 पे 2 यानि y 2x square है x 2 y 8 x 2 2x square 8 तो y 2x square है आप सारे चेक कर लेना आपको मिलेगा यह 2 x square है अभी और चीज़ है and the slope अब यह कहरे बड़ा x is equal to 2 4 6 8 पर slopes बताओ tangent के पहले x is equal to 2 पर 1 tangent draw करनी है यह मैंने draw कर दी tangent 4 पर tangent द्रौ करनी है यह draw कर दी मैंने tangent जो x is equal to 4 पर tangent है ठीक बड़ा फिर x is equal to 6 पर tangent तो वो कहरें tangent ड्रौ करो 2 पर 4 पर 6 पर 8 पर 8 पर भी मैंने tangent ड्रौ कर दी यह आप अलगलग tangent ड्रौ कर लेना मैं तरीके सिखा रहा हूं फिर वो कह रहें कि end the slope of tangent is 4x अब verify करो तुम्हें बात बताओ यह मैंने 8 पर tangent ड्रौ करी टेंजेंट ड्रौ करने के बाद आप यहां से 10 थीटा निकालना 10 थीटा को कहते हैं slope यह साइड यहां से देख करके मैं method सिखा रहा हूं यहां से देख करके आप परपेंडिकुलर पता करना और इस length को यहां से देख करके base पता करना perpendicular upon base निकालोगे तो वो कितना आना चाहिए तो जवाब है वो 4x के बादबर होना चाहिए जैसे यह x is equal to 8 है तो perpendicular upon base तुम्हारा 32 आना चाहिए परपेंडिकुलर की value यहां से देख के base की value यहां से देख के 32 आना चाहिए यह आपको verify करना है करना मत तरीका पता होना चाहिए x is equal to 4 पर आपने एक tangent draw करी है tangent draw करी फिर आपने 10 theta निकाला slope निकाला perpendicular upon base परपेंडिकुलर कितना है वो यहां से पता कर लो base कितना है वो यहां से पता कर लो perpendicular upon base से slope निकाल लो यह x is equal to 4 की tangent है तो 4 पर slope कहलाएगा 4 पर slope 16 आना चाहिए 4x तो वो यह कह रहे है यार कि x is equal to 2 मतलब जो slope है वो y is equal to 4x को follow करेगा जब x is equal to 2 पर slope निकालोगे तो slope आएगा यारी 10 theta आएगा 8 x is equal to 4 पर slope निकालोगे तो slope आएगा 16 x is equal to 6 पर slope निकालोगे slope का मतलब जहां भी slope निकालना हो tangent draw करो और tangent draw करके 10 theta निकालोगे तो slope आना चाहिए 24 and so on वो यह काम बस knowledge के लिए बता दिया बाखिक कुछ नहीं वैसे मैं बताओ slope 4x तो आता ही यदि y is equal to 4x square है तो slope क्या होता है slope होता है d y by dx अब फिर मैं वो ही कहूंगा यह दि डिफ्रेंशल का basic जानना है न तुरंत बिना पूछे मेरी playlist में चले जाओ सिपमी डिजिटल क्लासिस के चैनल को खोलो playlist में जाके differential integral ढूंडो आपको सारा मिल जाएगा सब सिखा रखा है तो dy by dx करोगे तो यह यह two sorry four into two x याने की बटा एट एक्स आ जाएगा तो यह मैंने आपको बता दिया है कैसे होना है पहले दिये गए data से graph बनाना है graph बनाने के बाद slopes बनाने है देंजेंट बनानी है अलग अलग जगह मैंने सारी 10 नी बनाइन टूपर टेंजेंट बनानी यह 4 पर बनानी है physics पर बलानी है फिर जारा निकल लुए अई शोटा यह इतना सब्रेंगिल लूंक तो 10 तीटा लगाएंगे क्या बहिए और फिर तीटा तो सारे सेव है जो तीटा यहां वो यहां वो यहां क्या ट्रैंगिल बढ़ा छोटा होने से टैंट बदल जाएगा हर वार एक ही आएगा तुम्हारी अहीं निकल बार रहा हूं तुम यह अदि चाहू इतना सा है ड्लो जिसे आसानी से नाप सको और 10 थीटा निकाल दो वह यह आएगा समझ में आ गया तो यह था आपका question number 20 अभी एक question और हो सकता है वो भी differential से related है मैं इतने तुम screenshot लो मैं अगला question और करवा दू पटाफट बस यह last होगा इस आज की वीडियो का इसे ग्राफ को नहीं मिता था बिटा question number 21 अब यह pure differential में गुश गए उन्होंने कहा यदि y is equal to sin x है x changes from x जो है πाई बाई 3 से बढ़के πाई बाई 3 प्लस पाई बाई 100 हो गया यदि x इतने से बढ़के इतना हो गया मतलब change कितना मान बता रहे है चेंज तो पाई बाई 100 का ही हुआ ना उसे बोलेंगे dx बहुत small change है तो dx large change है तो delta x x की value शुरू में थी x यानि पाई बाई 3 बाद में हो गई x में पढ़ गया dx यानि पाई बाई 3 प्लस पाई बाई 100 तो वो कह रहे हैं कि बताओ y में कितना change होगा dy बताना है dy कहते है y में हुए change को इंटू dx dx था पाई बाई 100 पाई बाई 100 कॉस्ट 60 होता है हाफ पाई है 3.14 अपॉन हंडिड तो यह हो जाएगा वीडियो में पहुंचने जा रहा हूँ वहाँ पर काफी आएगा तो मैं एक लास्ट बार कह रहा हूँ कि यदि आप लोगों को डिफरेंशियल नहीं आता है तो अगले पांसात निमेरिकल दस निमेरिकल समझ में नहीं आएंगे तो तुरंत इतने मेरी अगली वीडियो आ आखे डिफरेंशियल इंटीग्रल के सारे पार्ट पढ़के बैठ जाओ ठीक है बड़ा मिलते हैं जल्दी बाई बाई